देखिए, गाजीपुर बॉर्डर पर किसानों का तीन से साढ़े तीन महीने हो गए हैं, इनका प्रदर्शन जो है आंदोलन लगातार जारी है। लेकिन आज गाजीपुर बॉर्डर पर एक अलग ही तस्वीर देखने के लिए मिल रही है, जहां पर भारी संख्या में किसान जो हैं वो मौजूद हैं और कहीं से ये लोग आए हैं बस में बैठकर, इन डंडे इनके हाथ में मौजूद हैं। लेकिन अब इन्हीं से जानेंगे क्या कुछ करने वाले हैं, क्या आगे का प्लान। कहाँ से आए आप लोग?
ये Bharatiya kisan Union की सेना है, जनपद Bulandshahr से आई है और ये अब एक नया गठन किया गया है Bharatiya kisan Union tikait sena के नाम से। आज ये उसी के जवान हैं। दो सौ जवानों की पहली खेप की भर्ती इसमें हुई है और ये अगर सफल रहा तो इसमें आगे भी भर्ती जारी रहेगी। हालांकि आवेदन बहुत आ रहे हैं, बहुत जो है नौजवान इसमें ब-, tikait sena में भर्ती होने के लिए आवेदन कर रहे हैं, लेकिन इसमें जो हमारे पूर्व, अ, अ, सेना के वो हैं, अ, अधिकारी, अ, उनके तत्वाधान में जो है ये, अ, सेना बनी है और ये पूर्ण रूप से अपना जो हमारा ये आंदोलन है इसकी सुरक्षा के लिए, ताकि कोई ऐसी, अ, छब्बीस जनवरी जैसी दीप सिद्धू फिर कोई हमारे आंदोलन में ना आ सके, असामाजिक तत्व हैं वो आंदोलन में आके गड़बड़ ना कर सकें। ये यहाँ हमारी, अ, जो कंपनी आई है आज, अ, tikait sena की, ये अब यहाँ से पूर्ण रूप से सुरक्षा का जिम्मेदार संभालेगी। यहाँ का ये पीकेटों पे भी लगेगी, बाउंड्री इसमें जो हमारे बाउंड्री है इन पे भी लगेगी और जो हमारा बॉर्डर है ये इसके ऊपर भी काम करेगी।
अब कितने और लोग इसमें शामिल होने वाले हैं?
इसमें काफ़ी तादाद में लोग जो है इसमें अपना आवेदन कर रहे हैं और इसमें जो है अभी ये दो सौ की बनी है और करीबन मेरे ख्याल से दो सौ के करीब ही अगला जो जत्था आएगा इस अगली बार दो सौ इसमें और हो जाएंगे। अब इसकी यहाँ ट्रेनिंग भी चलेगी। जो पूर्व सेना के अधिकारी हैं हमारे, कैप्टन है, रिटायर्ड है, सूबेदार है, वो हमें यहाँ सबको प्रशिक्षण देंगे। प्रशिक्षण यहीं चलेगा इसका और यहीं पे ही अपना, अ, का-, कमांड भी करेगी और संभालेगी भी।
प्रक्रिया क्या है इसमें? अगर कोई शामिल होना चाहता है तो उसके लिए किसी प्रकार की कोई प्रक्रिया है?
हाँ, उसके लिए है वो किसान का बेटा होना चाहिए और इंटर पास होना चाहिए, किसी पार्टी से संबंधित ना हो और जो है, अ, बीड़ी, सिगरेट, पान, तंबाकू, शराब इसका सेवन ना करता हो। ये मतलब इसका मुख्य वो है।
जी देखिए, महिलाएं भी जो है, महिलाएं भी हैं इसमें, आप किस तरह से जो है रक्षा करेंगी?
जब तक हमारा जीवन है, जब तक हम रहेंगे इसमें, चाहे एक दिन हो जाए एक साल हो जाए, हम यहाँ से जाएंगे नहीं।
कहाँ से आए हैं आप?
हम Bulandshahr से आए हैं।
कितने दिन यहाँ पे रहेंगी?
जितने दिन सरकार हमारी नहीं मानता, जब तक घ-, बिल वापसी नहीं है तब तक घर वापसी नहीं है। सरकार नहीं मानेगी तो हम किसान हैं, हम भी दिखा देंगे, हम किसान की बेटी हैं, हम भी पीछे हटने वालों में से नहीं हैं।
कहाँ से आए हैं आप लोग?
हम आए हैं Bulandshahr डिस्ट्रिक्ट से और Bharatiya kisan Union की सेना है ये।
जब तक बताइए, बोलिए बोलिए।
किस तरह आपने सोचा कि आप इस तरह पे जाकर गाजीपुर बॉर्डर पर जो है वो किसानों की रक्षा करेंगे?
रक्षा क्या, देखिए जैसा पहले एक दो बार हुआ है, यहाँ कुछ असामाजिक तत्वों ने यहाँ का आंदोलन को ख़राब करने की कोशिश की, दीप सिद्धू जैसी घटना भविष्य में दोबारा ना दोहराई जाए, उसके लिए सेना तैयार की गई है यहाँ पे।
यानी कि अब आप कहना चाह रहे हैं कि जिस तरह से Rakesh Tikait ने कहा है कि वो संसद का घेराव करेंगे, उसमें जो है भारी संख्या में 40 लाख ट्रैक्टर भी पहुंचेंगे, तो उसमें किसी तरह की हिंसा ना हो सके, किसी तरह की घटना ना हो सके, उसके लिए आप लोग यहाँ पे आए हैं।
जी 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 बिल्कुल इसी तरह की आगे आप भविष्य में जब भी कोई आगे की प्रक्रिया होगी, टिकैत साहब की तरफ से जब भी कोई आदेश दिया जाएगा, उसमें किसी तरह की हिंसा ना हो, किसी तरह का कोई असामाजिक तत्व माहौल को ना बिगाड़े और आंदोलन बरकरार चलता रहे।
कहाँ से आप आए हैं?
जयसिंहपुर गांव से, तहसील मवाना, जिला मेरठ।
आ- आप भी इन्हीं लोगों के साथ शामिल हैं?
पक्का जी, किसान के साथ किसान शामिल है।
कब तक रहेंगे यहाँ पे?
जब तक हमारी मांग पूरी नहीं होगी।
लेकिन साढ़े तीन महीने हो गए हैं, अभी सरकार सुन नहीं रही, आगे क्या उम्मीद है सरकार सुनेगी?
सरकार सुनेगी, जरूर सुनेगी, सरकार को सुनना पड़ेगा, अभी सुनेगी। हाँ जी, हमें विश्वास है सरकार का।
लेकिन ग्यारह दौर की जो बातचीत है वो भी आप लोगों का और सरकार के बीच में हुई, लेकिन नतीजा कोई नहीं निकला, अब क्या उम्मीद है?
अब उम्मीद है निकाल नतीजा निकाल के ही हटेंगे इससे।
लेकिन सरकार तो अभी बंगाल चुनाव में जो है वो व्यस्त है उसमें।
हाँ, यहाँ से तो हमारा बदलेगा, जहाँ भी इनका चुनाव होगा, जहाँ भी होगा, हम वहीं साथ रहेंगे इन, इनके विपक्ष में।
नतीजा मिलेगा इन्हें। हाँ, बंगाल में तो इनका सुपड़ा साफ है, तो बंगाल से नतीजा निकलेगा इनका इस धरने का।
किसान असल में किसान अभी खेतों में काम कर रहे हैं, थोड़ी सी संख्या इस वजह से कम है, अपने काम भी देखना खेतों का और यहाँ भी थोड़ा सा देखना, तो इस वजह से जो है थोड़ी संख्या कम है इस वजह से, नहीं तो आक्रोश इतना है किसानों में, मजदूर में, सब में कि जिस दिन किसान मजदूर गांव से चल पड़ा ना तो मोदी दिल्ली छोड़ के भाग जाएगा उसी दिन।
रात को गन्ने की बुआई करके आए हैं सुबह, और अब यहाँ रहेंगे सारी रात, सुबह फिर जाके काम करेंगे।
दो दिन और भाई करेंगे हम, फिर हम वे आ जाएंगे यहाँ, हम आ जाएंगे यहाँ।
तो देखिए 200 लोग जो है इस पूरे इसमें शामिल हैं और इनका साफ तौर पर कहना है कि किसी तरह की इस आंदोलन में हिंसा ना हो सके, जिस तरह से 26 जनवरी को हिंसा हुई थी उस तरह की कोई हिंसा जो है घटना दोबारा ना दोहराई जा सके, इसलिए ये लोग जो हैं इसमें आए हैं ताकि Ghazipur बॉर्डर पर पहुंचकर ये सुरक्षा कर सके, रक्षा कर सके किसानों की, और यहाँ पे जो है सुरक्षा व्यवस्था जो है वो सही से रहे, इसीलिए ये लोग यहाँ पर आए हैं।